Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Crafted Maths. So जैसे कि हम Number System पढ़ रहे थे, Number System में हमने लास्ट क्लास में रेशनल नंबर्स के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली थी, ठीक। तो आज हम शुरू करने वाले हैं इरेशनल नंबर्स। क्या शुरू करने वाले हैं? Irrational numbers. चलो टाइम ना वेस्ट करते हुए फटाफट से शुरू करते हैं। पहले मैं एक छोटी सी डेफिनेशन इसकी लिख देता हूँ, समझने की कोशिश करना, फिर कुछ एग्जाम्पल्स मैं लिखूँगा। तो मैंने लिखा a number just opposite to rational number की डेफिनेशन जो है वही रेशनल होगा। A number which can not be written in the form of in the form of a by b where b not equals to 0 is an irrational number, is an irrational number. तो देखो मैंने क्या किया, जिस जस्ट सिर्फ एक नोट वर्ड यूज़ किया है। मैं जानता हूँ रेशनल नंबर्स मेरे वो नंबर्स होते हैं जिनको मैं ए बाई बी की फॉर्म में लिख सकता हूँ, where b not equals to zero and a and b can not have any common factor, ठीक है। तो जस्ट उसका अपोजिट, जिस नंबर को मैं ए बाई बी की फॉर्म में नहीं लिख सकता, ठीक है, where b not equals to zero is an irrational number, तो वो इरेशनल नंबर होगा। तो फिर से कोई भी नंबर अगर ए बाई बी की फॉर्म में लिखा हुआ है, उसको एग्जैक्टली एग्जैक्टली पता लगाने के लिए कि मेरा नंबर कैसा है, रेशनल है या इरेशनल है, तो उसके लिए हमने क्या जाना था, उसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन देखा था। क्या देखा था उसका? डेसिमल रिप्रेजेंटेशन या फिर डेसिमल एक्सपेंशन। तो अगर मैं इरेशनल नंबर्स के डेसिमल रिप्रेजेंटेशन की बात करूं, ठीक है, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन की बात करूं, तो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन इरेशनल नंबर्स का कैसा होता है? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, ठीक है, क्या होता है? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, ठीक है। ये होता है मेरा डेसिमल रिप्रेजेंटेशन किसका? इरेशनल नंबर्स का। क्लियर? अगर मैं रेशनल नंबर्स की बात करता हूँ, रेशनल नंबर्स में आपने देखा था कि अगर उसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन टर्मिनेटिंग है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है तो, तो मेरा नंबर रेशनल हो जाता है। बट अगर आपका decimal representation non terminating non repeating हो, कि ना तो वो टर्मिनेट करे और ना ही क्या करे, रिपीट करे, ठीक है, ना तो वो टर्मिनेट करे ना ही क्या करे, रिपीट करे, तो मेरा ऐसा नंबर जो होगा वो कैसा होगा, इरेशनल होगा। फॉर एग्जांपल मैं कुछ लिखने की कोशिश करता हूँ, मैंने लिखा one point two one three four five seven one two one six eight one zero up to so on, ठीक है। देखो मैंने एक ऐसा नंबर लिखने की कोशिश करी है जिसका डेसिमल एक्सपेंशन अगर आप देखो तो ना तो वो रिपीट कर रहा है और ना ही वो टर्मिनेट कर रहा है। देखो कोई भी मुझे रिपीटिंग ब्लॉक नहीं मिल रहा, मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि इतने पार्ट के बाद मेरा फिर से वही आ गया, रिपीट करने लगा, नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इरेशनल नंबर अगर आपको डेसिमल एक्सपेंशन में लिखना हो तो बहुत आसान होता है, आप कुछ भी लिखते चले जाओ, ठीक। तो ना तो ये रिपीट कर रहा है ना ही क्या कर रहा है, टर्मिनेट कर रहा है। तो ऐसे ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर। तो अब देखो डेसिमल रिप्रेजेंटेशन तो हम बार बार देखते नहीं है रेशनल नंबर्स का, तो एक खास पहचान और है इरेशनल नंबर्स की, ठीक है। वो खास पहचान क्या है, वो सारे नंबर्स, ठीक है, वो सारे नंबर्स जो स्क्वायर रूट के अंदर लिखे हुए और किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ठीक है। क्या कहा मैंने, वो सारे नंबर्स जो स्क्वायर रूट के अंदर लिखे हुए हैं बट किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, जैसे कि root two, root three, root five, root seven, root eight, root ten, root eleven and so on, ठीक है। ये सारे नंबर्स मेरे कैसे हैं, इरेशनल नंबर्स हैं, ठीक है। क्या कहा मैंने, विद इन स्क्वायर रूट, ठीक है, विद इन स्क्वायर रूट जो किसी भी नंबर के परफेक्ट स्क्वायर नहीं होते हैं। वैसे आप क्यूबिक रूट के अंदर भी देख सकते हो कि अगर क्यूबिक रूट के अंदर कोई ऐसा नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, और मैं देखता हूँ क्यूबिक रूट के अंदर, जैसे कि मान लिया cubic root of two, cubic root of three, cubic root of four, तो ये सारे वो नंबर्स हैं जो किसी का परफेक्ट क्यूब नहीं है। ऐसे ही root two, root three, root five, root seven, जो रूट के अंदर जो वैल्यू लिखे हुए हैं स्क्वायर रूट के अंदर, वो सारे नंबर्स लिखे हुए हैं जो किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। वैसे ही क्यूब रूट के अंदर मैंने वो नंबर्स लिखे हुए हैं जो किसी का परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो ये सारे के सारे नंबर्स जो होते हैं मेरे, वो कैसे होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं। कैसे होते हैं, इरेशनल नंबर्स, ठीक है। ये सारे नंबर्स मेरे कैसे हैं, इरेशनल नंबर्स हैं, और हम ज़्यादातर ऐसे ही नंबर्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। ये कैसे नंबर्स हैं हमारे, irrational numbers, irrational numbers. Clear, बिल्कुल आसान है। अच्छा, अगर किन्हीं दो नंबर्स के बीच में मुझे इरेशनल नंबर लिखने हो तो वो भी काफ़ी आसान है, ठीक है, वो भी क्या है, काफ़ी आसान है। Let's suppose मैंने लिखा write two irrational numbers, write two irrational numbers between two and three. ठीक है, आपसे बोल रहा है कि दो इरेशनल नंबर्स लिख दो टू और थ्री के बीच में। तो बहुत ज़्यादा आसान है लिखना, ठीक है, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। कैसे लिख सकते हो आप? मैंने आपसे कहा कि डेसिमल डेसिमल एक्सपेंशन जो होता है इरेशनल नंबर्स का, वो कैसा होता है? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है। तो आप टू और थ्री के बीच में कोई भी ऐसा एक डेसिमल नंबर ले सकते हो जिसका expansion non terminating non repeating हो। तो एग्जैक्टली लिखने की जरूरत नहीं है, आप कुछ भी बना सकते हो। लेट सपोज मैंने लिखा two point two three one five seven two three two two four zero one three five up to so on. तो देखो ये एक नंबर है जो कि between two and three exist कर रहा है, ठीक है, और ये एक डेसिमल नंबर है जिसका डेसिमल एक्सपेंशन ना तो मेरा रिपीट कर रहा है और ना ही टर्मिनेट कर रहा है, तो इरेशनल नंबर है ये। ऐसी एक और नंबर कोई भी लिख सकते हो, टू और थ्री के बीच में लिखना है, लो two point zero one four two one three two two five six nine zero up to so on. ठीक है, तो इस तरीके से आप कोई भी रेशनल नंबर्स बना सकते हो। बस ऐसा नंबर जनरेट कर दो जिसका डेसिमल एक्सपेंशन आप रेंडमली कुछ भी नंबर्स लिखो, बस वो रिपीट नहीं करना चाहिए और टर्मिनेट नहीं करना चाहिए। रिपीट नहीं कर रहा है तो उसके लिए आप रेंडम नंबर्स लिख सकते हो, और टर्मिनेट नहीं कर रहा है तो आप आगे डैश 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 लगा के, ठीक है, ये पता दिखा सकते हो कि नंबर मेरा क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है। कैसा है? नॉन टर्मिनेटिंग। और रैंडम नंबर्स लिख के क्या बता सकते हो कि नॉन रिपीटिंग है। तो कोई भी डेसिमल एक्सपेंशन किसी भी नंबर का अगर नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है तो वो कैसा नंबर होता है? इरेशनल नंबर्स होता है। कैसा होता है? इरेशनल नंबर होता है। क्लियर? अच्छा, आप स्क्वायर रूट के अंदर भी लिख सकते हो, ठीक है, क्या कहा मैंने? आप स्क्वायर रूट के अंदर भी लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? जैसे कि, जैसे कि मैं आपसे बोल रहा हूँ write one irrational number, write one irrational number between A and B. ठीक है, आपको ए और बी के बीच में कोई एक इरेशनल नंबर लिखना है। ठीक है, तो किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में अगर मुझे रेशनल नंबर लिखना होगा तो सिंपली आप क्या लिख दोगे, square root of A B. A को बी से मल्टीप्लाई करो, उस पर क्या लगा दो, स्क्वायर रूट लगा दो। ठीक है, ए को बी से मल्टीप्लाई करो, उसके ऊपर क्या लगा दो, स्क्वायर रूट लगा दो। बट ये देख लेना कि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनना चाहिए मल्टीप्लाई करने के बाद। अगर परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है तो फिर वो आपका इरेशनल नंबर नहीं होगा। क्लियर है? बिल्कुल आसान था। जैसे कि ए और बी के बीच में मुझे रेशनल नंबर निकालना होता था तो आप कैसे निकालते थे, उसका एवरेज निकाल के निकालते थे, A plus B by two.
ठीक है, और अगर मुझे इरेशनल नंबर निकालना होगा तो मैं क्या कर दूंगा, square root of A B कर दूंगा। क्या कर दूंगा, square root of A B. तो square root of A B जो है, ठीक है, square root of A B जो है वो क्या है आपका, इरेशनल नंबर है, irrational number between A and B. वैसे ही अगर मैं A plus B by two कर दूंगा तो इसकी हेल्प से हम क्या निकालते थे, रेशनल नंबर निकालते थे। क्या निकालते थे हम, rational number between A and B. ठीक है, हमने पढ़ा था रेशनल नंबर में। तो वैसे ही एक और एग्जांपल लेते हैं, एक और example, let suppose write an irrational number, write an irrational number between three and seven. मुझे क्या करना है, थ्री और सेवन के बीच में कोई एक इरेशनल नंबर लिखना है। तो ये तो आप अच्छे तरीके से जानते ही हो कि मैं three point something, four point something ऐसे करके डेसिमल एक्सपेंशन शो कर सकता हूँ, नॉन रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, और लिख के दिखा सकता हूँ। और उसके अलावा भी आप क्या कर सकते हो, सिंपली क्या करो, रूट ए बी करते हो, यानी कि square root of three into seven that is root twenty one. तो ये भी आपका क्या होगा, एक इरेशनल नंबर होगा। किस किस के बीच में, थ्री और सेवन के बीच में। क्लियर? तो इस तरीके से आप इरेशनल नंबर्स निकालते हो। आता नहीं है ज़्यादातर, ठीक है, इरेशनल नंबर निकालने के लिए। इरेशनल नंबर से जो आपको चीज़ें मेनली पूछेगा वो दो चीज़ें हैं, एक तो प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से कुछ एक्सपेंशन पूछ सकता है, ठीक है, सिंप्लीफिकेशन, और दूसरा क्या होता है, किसी भी नंबर को इरेशनल प्रूव करना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो किसी भी नंबर को कैसे इरेशनल प्रूव करते हैं वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। उससे पहले एक छोटा सा कंट्राडिक्ट है, ठीक है, उसको देखना बड़ा ही मज़ेदार है। मैं यहाँ पर ना दो नंबर्स लिखने जा रहा हूँ, एक मैंने लिखा पाई और एक मैंने लिखा ट्वेंटी टू बाई सेवन। अब आपको लग रहा होगा कि पाई की वैल्यू ही तो ट्वेंटी टू बाई सेवन होती है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। पाई की वैल्यू कितनी होती है, ट्वेंटी टू बाई सेवन होती है। जहाँ मुझे कहीं यूज़ करनी होती है पाई की वैल्यू, हम ट्वेंटी टू बाई सेवन ही यूज़ करते हैं, ठीक है। या फिर हम क्या यूज़ करते हैं, थ्री पॉइंट वन फोर यूज़ करते हैं, जो कि उसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है, ठीक है। अब इन दोनों में क्या है, अगर कोई आपसे बोले कि पाई और ट्वेंटी टू बाई सेवन कैसे हैं, रेशनल है कि इरेशनल है, तो देखो दोनों ही नंबर रेशनल नहीं है और दोनों ही नंबर इरेशनल नहीं है। इनमें से एक रेशनल होगा और एक क्या होगा, इरेशनल होगा। समझो क्यों, ठीक है। पहले तो बता दूं कौन सा रेशनल है कौन सा इरेशनल है। ये जो आपकी पाई है, क्या ये पाई, ये जो पाई होता है ये होता है मेरा इरेशनल नंबर, ठीक है। तो अगर कोई आपसे बात कर रहा है किसकी, पाई की, ठीक है, उसने साफ साफ लिखा हुआ है पाई, तो आप क्या बोलोगे कि कैसा नंबर है वो, इरेशनल नंबर है। बट अगर उसने लिख के दिया ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो आप कहोगे ये भी तो पाई की वैल्यू है, और पाई अगर इरेशनल नंबर है तो ये भी इरेशनल होगा। नहीं, ट्वेंटी टू बाई सेवन आपका कैसा नंबर होगा, रेशनल नंबर होगा। कैसा होगा, रेशनल नंबर।
क्यों होगा? क्योंकि ट्वेंटी टू बाई सेवन जो होता है वो पाई पाई की अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है। कैसी वैल्यू होती है? अप्रोक्सीमेट वैल्यू, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। Twenty two by seven pi की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, इस बात को अच्छे से ध्यान रखना। तो अगर कोई आपसे बोलता है कि पाई, ठीक है, आप पाई जानते हो अच्छी तरीके से क्या होता है, पाई मेरा होता है रेशियो किस किस का, सर्कल के सरकमफेरेंस और उसके डायमीटर का। ठीक है, मैं लिख देता हूँ पाई क्या होता है, रेशियो होता है किस किस का, circumference of circle to the diameter of circle, to the diameter of circle. तो किसी भी सर्कल को आप उठाओ, उसके सरकमफेरेंस को अगर आप उसके डायमीटर से डिवाइड करोगे तो कभी भी आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी। ठीक है, कभी भी आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी। जब उसका डेसिमल एक्सपेंशन निकालोगे तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग मिलेगा। कैसा मिलेगा? नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। इसलिए पाई जो है मेरा वो कैसा नंबर है, एक इरेशनल नंबर है। ठीक, लेकिन मुझे पाई जगह जगह यूज़ करना होता है, उसकी वैल्यू यूज़ करनी होती है सोल्व करने के लिए, तो इसलिए हमने क्या कर रखा है, एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले रखी है पाई की, कितनी, ट्वेंटी टू बाई सेवन। तो जब मैं पाई से हटके ट्वेंटी टू बाई सेवन पर आता हूँ, ठीक है, जो कि उसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, तब मेरा नंबर कैसा हो जाता है, वो इरेशनल हो जाता है। कैसा हो जाता है, रेशनल। क्योंकि आज जब आप ट्वेंटी टू को सेवन से डिवाइड करोगे, करके देखना, कुछ सात आठ डिजिट्स के बाद में आपके डिजिट्स क्या होने लगेंगी, रिपीट होने लगेंगी। तो उसका जो डेसिमल एक्सपेंशन आता है वो कैसा आता है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग आता है। क्या आता है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। आप करके देख सकते हो। तो इस बात को याद रखना अच्छे से, ट्वेंटी टू बाई सेवन आपका कैसा नंबर है, रेशनल है, ठीक है, जो कि पाई की ही अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है। बट अगर आपसे कोई डायरेक्टली पाई के बारे में पूछता है कि पाई कैसा नंबर है, तो आप बोलोगे पाई मेरा इरेशनल नंबर है। कैसा नंबर है, इरेशनल। तो ये छोटा सा introduction था जो हमने आज किया किसके बारे में, इरेशनल नंबर्स के बारे में। ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं रखी है मैंने, सिर्फ introduction दिया है। अब जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, ठीक है, नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट क्लास में हम मेन इंपॉर्टेंट चीज़ करने वाले हैं, ठीक है, जो कि किसी भी इरेशनल नंबर को प्रूव करने वाला होता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट होगी नेक्स्ट क्लास। क्या होगा, हम सीखेंगे how to prove a number an irrational. ठीक है, ये हम नेक्स्ट क्लास में सीखने वाले हैं कि किसी भी नंबर को हम इरेशनल कैसे प्रूव करेंगे। ठीक है, क्योंकि बार बार उसका डेसिमल एक्सपेंशन वगैरह नहीं निकालेंगे हम। ठीक है, क्योंकि square root of square root जो वाली वैल्यूज़ हैं, जैसे कि root two, root three, root five, तो ये सब आपने देखा था। ठीक है, लॉन्ग डिवीजन मेथड से हम इनकी वैल्यू निकाल सकते हैं और वो वैल्यू कभी भी कभी भी एग्जैक्ट निकल कर नहीं आती है, non terminating non repeating form में होती है। ठीक है, तो वो लॉन्ग डिवीजन वाला मेथड जो हमने बचपन में सीखा था छोटी क्लासेस में, वो हमें यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर हम यहाँ पर नया मेथड यूज़ करेंगे, क्या प्रूव करने के लिए, इरेशनल प्रूव करने के लिए।
ठीक, और वो कौन से नंबर्स होंगे? यही नंबर्स होंगे, root two, root three, root five, इस तरह के नंबर्स को हम क्या करेंगे, इरेशनल प्रूव करेंगे। ये हमारा नेक्स्ट क्लास का टॉपिक हुआ। और उसके बाद वाली जो क्लास होगी इसमें फिर हम इरेशनल की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे और कुछ सिंप्लीफिकेशंस देखेंगे। ठीक, तो लगभग तीन से चार क्लासेस में हमारा इरेशनल खत्म हो जाएगा और उसके बाद आएगा फिर रेशनलाइजेशन और फिर आपका Number System कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, जहाँ पर हम देखने वाले हैं प्रूफ किसका, Irrational Numbers का, कि कैसे उनको इरेशनल प्रूव करेंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, शेयर करना, ठीक है, और बेल आइकन को हिट करते रहना जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। हर।